हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों आज हम इस वीडियो में स्टडी कर रहे हैं क्लास सिक्स के lesson number nine द rainbow fairies के word meaning, question answer and exercise को। I hope कि लास्ट वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी और प्लीज बच्चों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं वर्ड मीनिंग से। फर्स्ट वर्ड है bumped, B U M P E D, bumped means टकराया। सेकेंड वर्ड है folk, F O L K, folk, folk means लोग। नंबर थ्री है violet, V I O L E T, violet means बैंगनी। और नंबर फोर है R O W, row, row means एक कतार, पंक्ति, जिसे हम लाइन भी कहते हैं। नंबर फाइव है sunbeams, S U N sun, B E A M S, beams, दोनों को मिलाकर बोलेंगे सनबीम्स, सूर्य की किरणें। नंबर सिक्स है indigo, I N D I G O, indigo means गहरा नीला। और लास्ट वर्ड है wiped, W I P E D, wiped means पोंछा। वर्ड मीनिंग के बाद स्टूडेंट्स अब है हमारे सामने questions and answers. Question number one, who went flying? कौन गया उड़ते हुए थ्रू द स्काई, आसमान से। आंसर है टू लिटिल क्लाउड्स, दो छोटे बादल, वेंट फ्लाइंग, उड़ते हुए गए, थ्रू द स्काई, आसमान से। अब है question number two, who began to cry and why? कौन रोने लगा? यहाँ बिगैन का मीनिंग है लगा, बिगैन मीन्स शुरू कर दिया, और इस चीज को हम ऐसे भी बोल सकते हैं बिगैन टू क्राई, रोने लगा, रोना शुरू कर दिया। किसने रोना शुरू कर दिया एंड वाई, और क्यों? आंसर है टू लिटिल क्लाउड्स, दो छोटे बादलों ने, बिगैन टू क्राई, रोना शुरू कर दिया, बिकॉज, क्योंकि, दे बम्प्ड देयर हेड्स, क्योंकि उन्होंने अपने सरों को टकरा लिया था, उनके सर टकरा गए थे।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, whom did father sun send? Father sun पिता सूर्य ने किसे भेजा? To dry the falling tears, गिरते हुए आंसुओं को सुखाने के लिए। आंसर, फादर सन सेंट, पिता सूरज ने भेजा हिज लिटिल फेरी फोक, अपनी छोटी छोटी परियों के समूह को, परियों को भेजा to dry the falling tears, गिरते हुए आंसुओं को सुखाने के लिए। Question number four, what were the colours of the fairies gown? परियों के गाउन्स के कौन कौन से रंग थे, क्या क्या रंग थे? आंसर है the colours of the fairies gown, परियों के गाउन के कलर्स थे वर वॉयलेट बैंगनी, इंडिगो गहरा नीला, ब्लू नीला, ग्रीन हरा, येलो पीला, ऑरेंज नारंगी और रेड लाल रंग। ये सारे रंग थे परियों के कपड़ों के, उनके गाउन्स के। स्टूडेंट्स, अब है question number five, what did the fairies do? परियों ने क्या किया? Answer, the fairies wipe the clouds tears, परियों ने पोंछ दिए बादलों के आंसुओं को, ऑल अवे सभी, सारे आंसुओं को, बादलों के सारे आंसुओं को उन्होंने, परियों ने पोंछ दिया। The fairies wipe the clouds tears all away. Question five के बाद स्टूडेंट्स आपकी बुक में दिया हुआ वर्ड पावर की एक्सरसाइज को लिखा है। इसका सेंटेंस है, इसका क्वेश्चन है pick the rhyming words. Rhyming लय बनाने वाले शब्दों को चुनिए फ्रॉम दिस बॉक्स, इस बॉक्स से, एंड राइट देम, और उन्हें लिखिए इन द स्पेस बिलो, उनके नीचे दी गई जगह में। राइमिंग वर्ड्स होते हैं जो शब्द बोलने में एक जैसे हों, एक जैसे उच्चारण के साथ बोले जाएं। जैसा कि पहला यहाँ पर लिखा है क्राई। क्राई की आवाज मिलती है स्काई से। Cry, sky, S K Y sky. Second है jump, J U M P E D. Jump की साउंड मिलती है बम्प से, इसलिए यहाँ इस बॉक्स से हमने इसे सिलेक्ट करके यहाँ लिख दिया जम्प्ड, बम्प्ड। सी में लिखा है डियर, और डियर की साउंड मिलती है टीयर से, तो डियर, टीयर, ये राइमिंग वर्ड्स कहलाएंगे। डी है ड्राई, ट्राई।
ड्राई, ट्राई। और लास्ट है डे, डे से। ये वर्ड हमने इस प्रकार इस बॉक्स से सिलेक्ट करके यहां इनके सामने लिख दिए हैं। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से आपका ये लेसन नंबर नाइन कंप्लीट होता है। I hope आपको इसकी exercise, question answer, word meaning सब समझ में आए होंगे। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और जो स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम इस चैनल पर स्टडी कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट लेसन की वीडियो जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंच जाएगी। Thank you बेटा।